नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। बहुत बार क्या होता है दोस्तों कि हमारे जो अपने लोग हैं, ज़्यादातर हमारे समझो माता पिता हो या फिर कोई भी हमारा हस्बैंड हो, हमारी वाइफ हो या फिर हमारे बच्चे हो, ये जो करीबी लोग हैं इनके साथ हम अपनी ज़िंदगी जीते हैं। और बहुत बार हम अपने जीवन में अपने करियर पे या फिर किसी भी चीज़ के पीछे कभी कभी इतने पड़े होते हैं कि हमारे जो अपने हैं उनके साथ हम अच्छा व्यवहार करना या फिर उनको लेकर हमारे जो भी सपने हैं उसको पूरा करने की कोशिश करना, कम से कम दो पल उनसे बात करना, तो ये सारी चीज़ें कभी-कभी हम उनके साथ नहीं कर पाते। और बहुत बार क्या होता है कि अगर वो अचानक इस दुनिया से समझो चले गए, जहाँ पर हमें नहीं लगा था कि अचानक ऐसे होगा, जब वो चले जाते हैं तब कुछ लोगों को बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है कि मेरे समझो माता पिता हो किसी के या फिर माँ हो या फिर पिता हो, तो उन्होंने मेरे मतलब बचपन से इतना मुझे प्यार दिया, मुझे वो जो भी चीज़ चीज़ें चाहिए थी वो उनको संभव नहीं थी, लेकिन फिर भी किसी तरीके से उन्होंने मतलब कहीं ना कहीं मुझे देने की कोशिश करी। ऐसे समय में उन्होंने मेरे लिए इतना किया और मैं अपने जीवन में उनके लिए कुछ भी नहीं कर सका। मतलब आज वो जब दुनिया में नहीं है तब हमें बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है कि अरे रे, मैंने उनके साथ ये आखिर क्या कर दिया। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, ये जो दुख है, बहुत बार इतना मतलब हावी हो जाता है कुछ लोगों पर कि वो उस दुख से बाहर ही नहीं आ पाते। वो ये सोचते हैं कि मैं कितना पापी हूँ, मैं दुनिया का सबसे बुरा इंसान हूँ, मैं मतलब कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा एक बुरा इंसान हूँ कि मैंने उनके लिए कुछ भी नहीं किया, जिन्होंने मतलब मेरे लिए इतना सब कुछ किया, अपना मतलब बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइस किया, त्याग किया, उनके लिए मैंने कुछ भी नहीं किया। इस दुख में बहुत ज़्यादा लोग डूबते हैं। तो ऐसे समय में हम इन सारी चीज़ों से कैसे बाहर निकले? और अगर आज हमारे माता पिता हमारे साथ नहीं हैं और उनको लेकर हमें बहुत ही ज़्यादा ऐसे बुरा लग रहा है, कोई भी रिश्ता हो सकता है, तो ऐसे समय में वो क्या हम पर गुस्सा होंगे क्या, या फिर ये बहुत बड़ा पाप हुआ क्या? इसके बारे में आज हम डिटेल में बात करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको उदाहरण से ही समझाता हूँ कि समझो एक मैं इंसान हूँ और मेरा कोई एक करीबी इंसान है और उसने मेरे लिए बहुत कुछ किया और हमारा एक अच्छा रिश्ता था, लेकिन मैं मुझे उसके लिए बहुत ज़्यादा कुछ भी नहीं कर पाया। तो ऐसे समय में अगर अगर अचानक वो इस दुनिया से चला जाए और मुझे अब बहुत ही ज़्यादा पछतावा हो रहा है कि अरे मैंने उसके लिए ये करना चाहिए था, वो करना चाहिए था। एक बार वो इंसान मुझसे कुछ मांग रहा था लेकिन मैं उसको नहीं दे सका, और मैं उस वक्त दे सकता था लेकिन फिर भी मैंने नहीं दिया। मुझे मतलब उस वक्त संभव हो था वो सारी चीज़ें, लेकिन आज मुझे बहुत ही ज़्यादा पछतावा हो रहा है कि इतनी छोटी चीज़ के लिए मैंने उसको क्यों नहीं ना कहा। तो इन सारी चीज़ों से बहुत बार हम परेशान होते हैं। तो ऐसे समय में जो हमारा करीबी इंसान होगा दोस्तों, उसके साथ अगर हमारा सच्चा प्यार है, अच्छा बॉन्डिंग है, तो ऐसे समय में वो हमें बड़े दिल से आराम से माफ़ कर देगा और उसके लिए हमें माफ़ी भी मांगने की सच बोलूँ तो ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि जो हमारे अपने लोग होते हैं उनको हमारे दिल का जो प्यार होता है दोस्तों, वही अहमियत रहता रखता है। बाकी और कोई भी चीज़ हम शब्दों से क्या बोल रहे हैं, हमें क्या लग रहा है, इन सारी चीज़ों से उनको सबसे बड़ी बात होगी कि हमारे दिल में उनके लिए एक सच्चा प्यार है ना। हाँ, मुझे दिल से मतलब बुरा लग रहा है कि हाँ मुझे उनके लिए कुछ करना चाहिए था, तो वो हमसे यही चाहेंगे दोस्तों। मैं आपको सच कह रहा हूँ, मेरे खुद की बुआ ने मेरे लिए इतना किया, मैं सच बोल रहा हूँ, एकदम माता पिता जैसे बुआ ने और उनके हस्बैंड ने मेरे लिए किया। और मैं मतलब जब एकदम जीवन के परेशानी में था, तब मैं ज़्यादा उनको कुछ भी नहीं कर सका। और बाद में जब थोड़ा सा मैं उनके लिए कुछ कर सकूँ ऐसे मुझे लग रहा था, तब वो एकदम मतलब एक के बाद एक ऐसे चले गए। और आज मुझे भी बहुत ज़्यादा कभी कभी बुरा लगता है। लेकिन ये जो सारा जो ज्ञान ले रहा हूँ मैं मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि जैसे हमारे आज दिल में उनके लिए एक सच्चा प्यार है, उनके लिए आदर सम्मान है, तो ऐसी जो चीज़ है इसलिए वो हमसे कुछ भी नहीं चाहेंगे। लेकिन अगर हम दिल से उनके लिए कुछ करना चाहते हैं तो मैं आपको सच कह रहा हूँ, आपके बाहर सामान्य मतलब आपके घर में जो भी भगवान की तस्वीर होगी उसके सामने आप खड़ा रह के उसका कहीं ना कहीं प्रणाम करके आप दिल से मतलब आंखें बंद करके प्रार्थना करना कि हे सर्वशक्तिमान ईश्वर, मेरे जो अपने हैं उनके लिए मुझे कुछ करना चाहिए था, ऐसे बार बार मुझे लग रहा है और इन सारी चीज़ों के वजह से मुझे बहुत ही ज़्यादा दुख हो रहा है। तो हे सर्वशक्तिमान ईश्वर, मेरी जो दिल की प्रार्थना है आप उन तक ज़रूर पहुँचाना और ये जो सारी चीज़ें हैं जो मेरे आज मन में आ रही है वो मेरे जो अपने हैं उन तक भी ज़रूर पहुँचती होंगी। तो मैं उनके भी उनसे भी दिल से मतलब दरख्वास्त करूँगा कि आप मेरे प्रति जो आशीर्वाद है वो हमेशा ऐसे ही बनाए रखना और मैं दिल से मतलब आपको बहुत चाहता हूँ, मैं दिल से आपको कहीं ना कहीं प्यार करता हूँ, आप ऐसे ही हमेशा मतलब मेरे जीवन में आना, ऐसे मैं दिल से प्रार्थना करता हूँ। आप जहाँ पर भी रहे मैं दिल से आपको मतलब बहुत ही ज़्यादा खुशियाँ भेजना चाहता हूँ, बहुत ही ज़्यादा प्यार भेजना चाहता हूँ, बहुत सारा आशीर्वाद भेजना चाहता हूँ। हम जहाँ पर भी रहे बहुत ही खुशी से रहना, आपकी खुशी में ही कहीं ना कहीं मेरी खुशी है। और अगर आप मुझे कुछ कहना चाहते हैं तो आप मैं समझूँ इस तरीके से कहीं ना कहीं वो सारे जो संदेश है वो मेरे सामने ला सकते हैं। तो इस तरीके से आप मतलब दिल से कुछ कहना चाहें ना तो आप ज़रूर कह सकते हैं। और कुछ लोगों को अगर ये लगता है कि मुझे उनके लिए कुछ करना चाहिए था या फिर मैंने उनके साथ समझो कुछ बुरा किया है, तो ऐसे समय में आप उस प्रार्थना में ये भी जोड़ सकते हैं कि अगर मैंने आपके साथ मतलब कुछ उस वक्त बुरा किया होगा या फिर मुझे बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा है कि उस वक्त मैंने आपके साथ बुरा व्यवहार किया, तो ऐसे समय में या फिर मैंने आपके कुछ नुकसान किया, तो ऐसे समय में दिल से मैं आपसे मतलब माफ़ी मांगना चाहता हूँ। उसके लिए मैं दिल से मतलब मुझे आप माफ़ कर देना, मैं आज मुझे बहुत ही ज़्यादा बुरा लग रहा है, लेकिन जब मुझे परिस्थिति आएगी तब मेरी जो आत्मा है वो आपके लिए ज़रूर कुछ ऐसा करने की कोशिश करेगी जिससे आपको खुशियाँ मिले, लेकिन मैं दिल से आपको मतलब आपसे माफ़ी माँगता हूँ। तो ये जो सारी चीज़ें हैं आप ज़रूर मतलब कह सकते हैं, ये जो सारी चीज़ें चाहे तो आप लिख लेना या फिर बाद में फिर से सुनना, या फिर मैं आपको सच कह रहा हूँ कि आप अपने मतलब अपने भी हिसाब से उस प्रार्थना को लिख सकते हैं, उसमें कुछ जोड़ना है तो आप खुद से उस तरीके से बहुत ही अच्छे से जोड़ सकते हैं। जिस तरीके से आपकी सिचुएशन होगी उस तरीके से आप प्रार्थना में चेंजेस कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको फिर से कह रहा हूँ कि अगर ऐसी चीज़ों को लेकर मैंने मुझे उस, मैंने उसके साथ कुछ बुरा किया तो ऐसी चीज़ों को लेकर मैं आपको सच कहता हूँ कि आप दुखी मत होना। अगर आप दुखी होंगे तो उनको ज़रा भी अच्छा नहीं लगेगा। जैसे मैं आपको कहता हूँ कि एक मतलब एक कोई बहुत सारे जो वीडियोस देखते हैं, कोई माता जी है या फिर कोई पिताजी है जिनके बच्चे हैं समझो, तो उनके बच्चों ने समझो उनका कुछ ऐसे बोल दिया जिससे हमें बुरा लगा, बाद में हमारे संबंध जो थे बहुत ही अच्छे हो गए और वो बच्चा जो है अब थोड़ा सा हमसे दूर चला चला गया है, कुछ एक दो हज़ार किलोमीटर वो पढ़ने के लिए गया है। और वो अगर हमें अचानक फ़ोन करके बोले कि मम्मी मैंने आपके साथ कुछ बुरा किया था ना, मुझे बहुत बुरा लग रहा है, तो आपको क्या लगेगा? सोचो, आपको ये लगेगा कि हाँ अच्छा हुआ इसने माफ़ी मांगी, कि आपको ये लगेगा कि नहीं बेटा ये बहुत छोटी सी बात है, लेकिन हमारा जो प्यार है एक दूसरे के प्रति या फिर मेरा जो तुम्हारे प्रति प्यार है, तुम मेरे कलेजे के टुकड़े हो, तो इसलिए वो प्यार बड़ा है कि एक छोटी सी माफ़ी मांगना पड़ा है। आप सोचिए, मतलब इस तरीके से उनका जो प्यार होता है दोस्तों हमारे अपने लोगों का, वो इतना बड़ा होता है।
उसके सामने छोटी मोटी चीज़ों को वो सोचेंगे भी नहीं, लेकिन फिर भी हमारे मन के समाधान के लिए हम इस तरीके से प्रार्थना कर सकते हैं। और ये रोज़ प्रार्थना नहीं करनी है, ये एक दो बार आप करें तो भी ठीक है, जब तक आपका मन शांत नहीं होता, और बाद में आप अपने लाइफ में आगे बढ़ना। हमारे जो अपने हैं वो हमसे क्या चाहेंगे, सबसे पहले ये चीज़ चाहेंगे कि हम अपने जीवन में बहुत ही अच्छे से आगे बढ़े, अपने आप को अच्छे से संभालें। हम अपने जीवन को जिस तरीके से जिस लिए हमने चयन किया है जीवन का, उस जीवन कर्तव्य को बहुत ही अच्छे से पूरा करें। हमारे जो अपने हैं वो हमसे ये चाहेंगे दोस्तों। इसलिए जितना हो सके इन सारी चीज़ों के दुख में हमें नहीं डूबना, जितना हो सके अच्छे कर्म से हमें आगे बढ़ना है। आपके जो अपने हैं, जो आपसे सच्चा प्यार करते हैं, ऐसे लोग हमेशा आपके साथ है। जो भूतकाल में चीज़ें हो गई उसको लेकर आप परेशान मत होना, अच्छे कार्य से आगे बढ़ना। अगर आप बहुत ही अच्छे से अपने जीवन में आगे बढ़ते हो, आपको अगर लोगों की दुआएं, लोगों के प्रार्थनाएं, लोगों के आशीर्वाद मिल रहे तो ऐसे समय में आपसे ज़्यादा खुशियाँ उनको मिलेंगी, क्योंकि उनके, उनका जो प्यार है आपके प्रति वो एकदम सच्चा होगा। इसलिए जितना हो सके बहुत ही अच्छे से जीवन में आगे बढ़ना दोस्तों। आपके जो अपने, उनका जो प्यार है, उनका जो आशीर्वाद है, वो हमेशा आपके साथ है दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें पाँच मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें पीडीएफ किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और दस ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।